Bihar के दो जिले नालंदा और Sasaram में हो रही हिंसा थमने का नाम नहीं ले रही है। आपको बता दें कि रामनवमी के जुलूस के दौरान दो पक्षों के बीच हिंसक झड़प हुई। उसके बाद हिंसा की जो आग है वो लगातार बढ़ती जा रही है, चाहे वो नालंदा हो या फिर Sasaram. नालंदा के Bihar Sharif में भले ही प्रशासन ने यह दावा किया हो कि स्थिति नियंत्रण में है, लेकिन शाम होते ही लगभग 30 राउंड फायरिंग हुई, जिसमें तीन लोगों को गोली लग गई और उसमें बताया जा रहा है कि एक व्यक्ति की मौत हो गई। जिसके बाद आनन फानन में नालंदा के डीएम शशांक शुभंकर की ओर से पूरे Bihar Sharif में धारा 144 लगाकर कर्फ्यू इम्पोज कर दिया गया। वहीं Sasaram के भी हालात कुछ ठीक नहीं लग रहे हैं और जो स्थितियां हैं वो लगातार बद से बदतर होती जा रही हैं। विशेष पुलिस बल यानी कि रैपिड एक्शन फोर्स को भी जो है वो जो दंगा प्रभावित जिले हैं उनमें उतार दिया गया है ताकि स्थिति को नियंत्रित किया जा सके। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने भी कल इस घटना पर जो है दुख जताया था। उन्होंने कहा था कि ये जो घटना हो रही है ये बिल्कुल भी ठीक नहीं है। कहीं ना कहीं इशारों इशारों में उन्होंने कहा था कि ये प्लान्ड साजिश है, यानी कि एक सोची समझी साजिश है और सोच समझ कर इस घटना को अंजाम दिलवाया गया है। इशारा भारतीय जनता पार्टी पर था और इसको लेकर एक ओर सियासत खूब हो रही है तो वहीं दूसरी ओर जो दोनों जिले हैं उसमें भी जो स्थितियां हैं वो नियंत्रण से अब बाहर होती दिखाई दे रही हैं। और Sasaram और नालंदा ही नहीं बल्कि Bihar के कई ऐसे जिले हैं जिसमें जो स्थितियां हैं वो जो स्थितियां हैं नियंत्रण से बाहर हैं। हिंसक झड़प के जो घटनाएं हैं वो सामने देखी जा रही है। Bihar के तमाम जिले या यूं कह सकते हैं कि Bihar के तीन से चार जिले जो हैं वो हिंसक गतिविधियों से कहीं ना कहीं प्रभावित नजर आ रहे हैं, जिससे मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की लॉ एंड ऑर्डर पर सवाल खड़े हो रहे हैं। तो वहीं सत्ता पक्ष की ओर से इशारों इशारों में ज़रूर कहा जा रहा है कि ये भारतीय जनता पार्टी का काम है। इशारों भले ही किसी ने नाम नहीं लिया, लेकिन कहा ज़रूर जा रहा है कि ये भारतीय जनता पार्टी का काम है। तो वहीं दूसरी ओर भारतीय जनता पार्टी ने आज केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह का Sasaram दौरा रद्द कर दिया और Sasaram दौरा रद्द कर ये दिखाने की कोशिश की है कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के जो लॉ एंड ऑर्डर है वो पूरी तरह से फेल हैं और इसी वजह से हमने ये दौरा रद्द किया है। कहीं ना कहीं सरकार का फेल्योर बताने की कोशिश जो है वो भारतीय जनता पार्टी के द्वारा की गई है। वहीं जो भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष हैं सम्राट चौधरी, उनका ये कहना था कि जो सरकार है वो सुरक्षा मुहैया नहीं करा पाई, इस वजह से हमें दौरा रद्द करना पड़ा और सरकार ने जानबूझकर ये घटनाएं करवाई है ताकि जो अमित शाह का कार्यक्रम है वो सफल ना हो पाए। लेकिन भले ही राजनीति की बात है, लेकिन राजनीति की बात को छोड़ा जाए तो कहीं ना कहीं जो हिंसा हो रही है उससे आम लोगों का काफ़ी नुकसान हो रहा है। लोग घरों में कैद हैं, डरे हुए हैं, डरे सहमे माहौल है और पुलिस पर भी पत्थरबाजियां हो रही है। जो उपद्रवी हैं वो पुलिस पर भी पत्थर चला रहे हैं, जिससे कई पुलिसकर्मी भी घायल हो गए। प्रशासनिक अधिकारी लगातार घटनास्थल पर कैंप कर रहे हैं, लेकिन स्थितियों में कुछ भी बदलाव आता नहीं दिखाई दे रहा है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार भले इस मामले पर पैनी नजर रखे हैं, वो लगातार अधिकारियों से संपर्क में है, लगातार अधिकारियों से बातचीत कर रहे हैं, ये जानकारी उन्होंने खुद दी थी। लेकिन फिर भी जो स्थितियां हैं वो नियंत्रण से बाहर होती दिखाई दे रही हैं और लगातार जो स्थिति है वो बद से बदतर होती जा रही है, स्थितियों में सुधार नहीं आ रहा और फिलहाल जो अभी स्थितियां हैं वो बद से बदतर हो गई हैं और पुलिसकर्मी जो हिंसा को रोकने के लिए आगे बढ़े उन्हें भी पीछे लौटना पड़ा, क्योंकि जो उपद्रवी हैं वो पत्थरबाजी कर रहे थे। वहीं कल देर रात Bihar Sharif में लगभग 30 राउंड गोलियां चली, जिसमें तीन लोगों को गोली लगी है, जिसमें दो व्यक्ति घायल हैं और एक की मौत हो गई है। तो कहीं ना कहीं ये तमाम जो घटनाक्रम है उससे स्थितियां नियंत्रित नहीं हो रही, बल्कि नियंत्रण से बाहर होती दिखाई दे रही हैं और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के कानून व्यवस्था पर एक बड़ा सवाल खड़ा होता दिखाई दे रहा है, क्योंकि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ये कहते हैं कि हमारे समा हमारे राज्य में दंगा नहीं होता, दो समुदाय दो पक्षों के बीच जो झगड़ा झंझट है वो नहीं होता। लेकिन कहीं ना कहीं रामनवमी के जुलूस के मौके पर जो ये घटनाएं हुई है, ये सीधे तौर पर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और उनकी प्रशासनिक व्यवस्थाओं पर बड़ा सवाल खड़ा करती है। और इसको लेकर कल भाजपा के एक प्रतिनिधि मंडल ने अपने प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी के नेतृत्व में राज्यपाल से मुलाकात भी की थी। लगातार नीतीश कुमार पर हमलावर हैं, लेकिन जो स्थितियां हैं वो फिलहाल वे नियंत्रण से बाहर है। प्रशासन पूरी कोशिश में है कि स्थितियों को नियंत्रित किया जाए। अब आगे की क्या कुछ जानकारी होंगी वो हम आपके साथ जरूर साझा करेंगे। सहयोगी विकास के साथ विशाल भारद्वाज, HD News Patna.
आशीर्वाद इजीकॉन ग्रुप, भरोसे का दूसरा नाम। हम सिर्फ घर नहीं, खुशियां भी बनाते हैं। आशीर्वाद रोज वैली, जिसमें है premium flats with all modern amenities. Patna में लेना चाहते हैं अपने सपनों का आशियाना तो कीजिए हमारे इन नंबरों पर संपर्क।